पानी से भरी बाल्टी क्यों रखते हैं रात के समय रसोई घर में? नमस्कार दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल Desispritual पे नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें। महिलाओं को घर की लक्ष्मी समझा जाता है, वो अपने कर्मों से दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदल देती हैं, लेकिन उनके कदम घर की सुख शांति भंग कर सकती हैं। घर में गरीबी आ सकती है, धन दौलत भी छिन सकता है। इसलिए कुछ ऐसे कार्य जो उनको कभी नहीं करने चाहिए, ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्यास्त के बाद महिलाओं को किसी दूसरे के घर से कभी भी भूलकर दूध, दही, नमक, तेल और प्याज नहीं लाना चाहिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो जिनके घर से आप ये पांच चीज़ें लाएंगे उनके घर की सारी बाधाएं आपके घर में आ जाएंगी और आपको कष्टों का सामना कर, करना पड़ सकता है। दूसरा, ज्योतिष के मुताबिक महिलाओं को सोने से पहले कभी भी बाल को नहीं धोना चाहिए। महिलाओं को हफ्ते में एक बार रात को सोने से पहले घर के सभी कमरों में थोड़ा-थोड़ा सेंधा नमक पेपर पर रखकर फर्श पर जरूर रख देना चाहिए। अगले दिन सुबह उठकर सबसे पहले बिना किसी से बात किए उस नमक को घर से बाहर निकाल दे। ऐसा करने से आपके घर की निगेटिविटी बाहर हो जाती है। किचन में ना करें ये काम। आपको रात में किचन में जूठे बर्तन नहीं रखने चाहिए। किचन में रात में जूठा बर्तन न रखने से घर में हमेशा लक्ष्मी का वास होता है। घर पर हमेशा लक्ष्मी, वैभव, संपदा और शांति आती रहती है। रात को सोने से पहले घर में झाड़ू को दक्षिण और पश्चिम दिशा में छिपाकर रख देना चाहिए। इससे धन में लाभ होता है, सुख शांति बनी रहती है। रात को सोने से पहले रसोई में एक बाल्टी पानी भरकर जरूर रखना चाहिए। ऐसा करने से समृद्धि का वास होता है, माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। खाली बाल्टी एक तनाव का प्रतीक है, इसलिए कभी भी रात को सोते समय महिलाओं को अपने किचन में खाली बाल्टी नहीं रखना चाहिए। एक बाल्टी भरे हुए पानी का जरूर रख दे। इससे किचन में कभी भी धन का और अन्नपूर्णा देवी का प्रभाव कम नहीं होगा। ऐसा करने से माँ अन्नपूर्णा उस घर पे हमेशा खुश रहती हैं और माँ लक्ष्मी हमेशा प्रसन्न रहती हैं। धन्यवाद दोस्तों, ऐसे ही हमारे चैनल Desi Spritual पे बने रहें।